Hello India, welcome to Indian AI Production. Machine Learning end-to-end project till deployment. The project is Seoul Bike Sharing Demand Prediction, Industry Grade Machine Learning Project Part number 14. तो दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी हम डेवलपमेंट फेज में आ चुके हैं। बेसिकली यहाँ पर अभी हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक हमारा मॉडल जो हमने सेव किया उस सेव किए मॉडल को हम लोड करते हैं जहां पर हमें उसको यूज करना है, और उसके बाद हमें जो यूजर से इनपुट मिलेगा उसको हम कंज्यूम करते हैं और मॉडल कंज्यूमेबल फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट करके हम प्रेडिक्शन करते हैं। ये हमारा काम रहता है। और उसके बाद डिपेंड करता है कि आपको जो आउटपुट है वो वेबसाइट पे दिखाना है या कोई एप्लीकेशन में दिखाना है या आपके कोई डेस्कटॉप बेस्ड सॉफ्टवेयर में दिखाना है, ये डिपेंड करता है यूजर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो चलो यार नोटबुक में चलते हैं और deployment के कोड को हम कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमने लास्ट ट्यूटोरियल में क्या किया था, हमारे पास जो बेस्ट मॉडल था उसको हमने सेव किया pickle लाइब्रेरी का इस्तेमाल करके, हमने इसको बाइनरी फॉर्मेट में सेव किया और यहाँ पर हमने इन्फरेंस किया था, यहाँ पर हमने उसको लोड करके इन्फरेंस किया, राइट। तो ये जो तरीका था वो आप कहीं पर भी लोड कर सकते हो, आप Python की पीवाई फाइल में भी उसको लोड कर सकते हो। ऐसा ऐसा नहीं कि आपको जुपिटर नोटबुक में ही करना है। ध्यान रखना है जब आप deployment में जाते हो, ध्यान रखना है जब आप deployment में जाते हो तो उस वक्त जुपिटर फाइल का इस्तेमाल नहीं कर सकते। जी हाँ दोस्तों, वहां पर आपको पीवाई फाइल का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। ले यहाँ पर आपको पढ़ाना है इसलिए मैं जुपिटर नोटबुक का इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन एट द एंड में आपको पीवाई फाइल में उसको यूज करना पड़ता है। तो जब मैं पूरा का पूरा कोड जहां से मुझे यूजर से इनपुट मिलेगा और उसके बाद उसके बाद मुझे आउटपुट शो करना है आपको, तो वो कोड मैं पीवाई फाइल में एग्जीक्यूट करूंगा, चिंता मत करना, राइट। अब बारी आ चुकी कि भाई हमारा मॉडल तो आ चुका है, अब हमारे पास यूजर से इनपुट मिलेगा, राइट। यूजर से इनपुट मिलेगा तो उसको हमें कंज्यूमेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। लेकिन इससे पहले एक चीज को हमें, जो हमारी पुरानी जुपिटर नोटबुक फाइल थी वहां से हमें एक चीज को यहाँ पर लेके आना है, उसके बाद हमें कुछ नहीं चाहिए। क्या चाहिए? एक चीज को हमें यहाँ से लेके आना है। वो चीज क्या है थोड़ा याद करो, कुछ याद आ रही है आपके दिमाग में? I hope आपके दिमाग में कुछ याद नहीं आ रहा होगा, लेकिन आपको बताना चाहूंगा हमने लास्ट में यहाँ पर देखो ट्रेन स्टेज के बाद हमने एक स्टेज को किया था, वो है स्केलिंग। तो स्केलिंग में हमने क्या किया था, हमने हमारे पास जो एक्स अंडरस्कोर ट्रेन डेटा था वहां से हमने पैरामीटर लर्न किए थे, क्योंकि स्केलिंग का फॉर्मूला क्या है, एक्स माइनस क्या है, याद कर रहे हो? नहीं आपको पता? चलो यार यहाँ पे फॉर्मूला आपको बता देता हूँ एक बार। स्केलिंग का फॉर्मूला है x minus mu divided by S, मतलब mean of each and every feature and standard deviation for each and every feature. तो वो फॉर्मूला हमने अप्लाई करने के बाद हमने पैरामीटर लर्न किए थे। अब मान लो हमें यूजर से कोई डेटा मिलेगा, राइट। यूजर से डेटा तो हमें कौन से फॉर्मेट में रहेगा, इस फॉर्मेट में रहेगा, लेकिन उसको हमें स्केल करना पड़ेगा। तो भाई स्केल करने के लिए हमारे पास क्या बेसिस है उसके ऊपर हम स्केल करेंगे? तो भाई जो हमने ट्रेन डेटा के ऊपर जो स्केलिंग के पैरामीटर लर्न किए थे वही पैरामीटर को यहां से हमें पकड़ना पड़ेगा और हमें इन्फरेंस के फाइल में लेके जाना पड़ेगा।
समझ रहे हो आप? नहीं तो वहां पर हमें म्यू वैल्यू कहाँ से मिलेंगी, स्टैंडर्ड डेविएशन वैल्यू कहाँ से मिलेगी? हमारे मन के हिसाब से तो हम लेंगे नहीं, लेंगे तो हमारे पास अच्छा खासा आउटपुट मिलेगा नहीं। वैसे हम कुछ भी वैल्यू ले सकते हैं बट आउटपुट मिलेगा क्या? नहीं, क्योंकि यार हमने जो वैल्यू लर्न की है वो तो यहाँ पर लर्न की है, तो यही वैल्यू को हमें पकड़ना पड़ेगा और लेके जाना पड़ेगा। अब आप बोलोगे भाई इस वैल्यू को पकड़े कैसे और उसको लेके कहाँ जाए? लेके कहाँ जाए हमें पता है, बट पकड़े कैसे? सिंपल है, यहाँ पर ऐसा उतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं। जैसे हमने मॉडल को पकड़ा था ना, जो भी हमारे एक्सजीबूस्ट के जो पैरामीटर हमारे मॉडल ने लर्न किए थे वही पैरामीटर हमने पकड़े थे और उसको pickle का इस्तेमाल करके डंप किया और उसके बाद हमने इन्फरेंस फाइल में लोड कर दिया। वही सेम तरीका यहाँ पर हमें करना है। क्या करना है? वही सेम तरीका। कौन से पैरामीटर लर्न किया हमारे स्केलर ने? देखो ये एक्समिन पैरामीटर देख लो, ये हमारे पैरामीटर, इसको हम पकड़ेंगे। स्केल वैल्यू के जो पैरामीटर इनको हम पकड़ेंगे और उनको हम लेके जाएंगे इन्फरेंस में। That's simple. तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ध्यान रखना है, एससी में हमारे पास स्केलिंग के सारे के सारे पैरामीटर है। तो अभी हम नीचे आते हैं, यहाँ पर एक हम हेडिंग देते हैं, राइट, और यहाँ पर लिखते हैं भाई डम स्केलिंग पैरामीटर्स या स्केलिंग वैल्यू, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। फिर से हम यहाँ पर एससी को कॉल करके देख सकते हैं कि भाई सच में हमारा जिंदा है कि नहीं ये वेरिएबल। तो हमारा वेरिएबल जिंदा है, यहाँ पर देख सकते हो standard scaler. और यहाँ पर आपको वैल्यू भी उसकी देखनी है तो देखो यहाँ पर उसकी मैं मीन वैल्यू यहाँ पर आपको कॉल करके दिखाता हूँ, वैल्यू हमारे पास जिंदा है, मतलब हमारा वेरिएबल डिलीट नहीं हो चुका है, क्योंकि हमने वहाँ तक से यहाँ तक का सफर कंप्लीट किया है। हो सकता है बीच में अपने वेरिएबल में कुछ चेंजेस किए होंगे, तो एक बार कंफर्म करना हमारा फर्ज बनता है। अब हमें क्या करना है, इसको तो पहले उड़ा देता हूँ। हमें हमारे पैरामीटर को डंप करना है, तो डंप करने के लिए सबसे पहले हमें कौन से डायरेक्टरी में डंप करना है उस डायरेक्टरी का यहाँ पर हम पाथ लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा मॉडल सेव था, यही पाथ को हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर एक लेते हैं S C underscore dump dump okay underscore, यहाँ पर हम लेते हैं पाथ इक्वल्स टू, हमें डबल कोटेशन के अंदर इसको पेस्ट कर देना है और यहाँ पर हम एक स्लैश लेते हैं और हमारे पूरे फाइल का नाम करेंगे S C underscore no S C dot P K L. और यहाँ पर लिखना है भाई हमारी रॉ स्ट्रिंग है, तो यहाँ पर आपको आर लेना पड़ेगा डबल कोटेशन के पहले, क्योंकि ये विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में ये स्लैश के बाद कोई नाम आता है मतलब अल्फाबेट आता है तो उसको अलग तरीके से वो रीड कर लेता है। इसको हमें बताना पड़ेगा भाई ये रॉ स्ट्रिंग है, इसका डायरेक्ट पाथ करके इसको कंसिडर करो। तो यहाँ पर हमारा हो चुका है पाथ। अब हमें क्या करना है, हमें सेम कौन से लाइब्रेरी का इस्तेमाल करना है, pickle, pickle लाइब्रेरी का इस्तेमाल करना है। उसके बाद हमें कौन से मेथड का, dump, D U M P dump, क्योंकि ये डंप क्या करेगा, standard scaler जो हमारा मॉडल है उसको क्या करेगा, बाइनरी में डंप करेगा। तो यहाँ पर हम लेते हैं ब्रैकेट और यहाँ पर हमें एस सी को लेना पड़ेगा, राइट, एस सी को लेंगे। एस सी को लेने के बाद यहाँ पर हमें कॉमा लेना पड़ेगा और सबसे पहले हमारे जो फाइल है, ये जो पाथ है, इस फाइल को हमें सबसे पहले ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लेते हैं ओपन फंक्शन, फाइल को यहाँ पर दे दिया। अब हमें बताना है ओपन को, भाई देख ये फाइल है, पाथ है, यहाँ पर फाइल पाथ ले ले और यहाँ पर देखो क्या करना है, राइट करना है। क्या राइट करना है, बाइनरी डेटा राइट करना है। तो यहाँ पर हम लेंगे W मतलब राइट, B मतलब बाइनरी, ये हमने बता दिया। तो इसके लिए फाइल हमारे रेडी हो जाएंगी बाइनरी फॉर्मेट को राइट करने के लिए। और हमारा डंप फंक्शन क्या करेगा, एससी में जो भी पैरामीटर है वो लेगा, बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद इस लोकेशन पे सेव कर देगा। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो हमारा कोड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है। अब हम चलते हैं उस डायरेक्टरी में जहां पर हमने मॉडल को सेव करने की कोशिश की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो S C dot P K L यहाँ पर सेव हो चुका है और हमारे पैरामीटर बहुत इतू से पैरामीटर, कितू से इतू से पैरामीटर, इसलिए 1.3 के बी का उसको साइज चाहिए, तो उसने ले लिया। अब आप बोलेंगे भाई इस फाइल को हमें लोड भी करना है ना, हाँ यार इन्फरेंस करना है तो हमें लोड भी करना पड़ेगा। तो लोड करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर आते हैं इन्फरेंस फाइल में और यहाँ पर हम एक हेडिंग ही दे दिया load S C standard scaler, इसको मैं हेडिंग देता हूँ ओके। तो यहाँ पर हमारा मॉडल लोड करना है तो हम फिर से वही पाथ का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ से इस पाथ को कॉपी कर लो, राइट। और उसके बाद यहाँ पर हमें फिर से pickle का इस्तेमाल करना पड़ेगा और हमें क्या करना है, मॉडल को लोड करना है, standard scaler मॉडल को। तो यहाँ पर हमें लेना पड़ेगा लोड। नाम सिंपल है यार, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब हमें किसको लोड करना है, इस फाइल को लोड करना है। तो लोड करने के लिए सबसे पहले हमें इस फाइल को ओपन करना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर हम लेते हैं ओपन, उसके बाद हमारे फाइल का पाथ, राइट, यहाँ पर हमने फाइल का पाथ ले लिया। उसके बाद हमें लेना है कॉमा और हमें क्या करना है, इस फाइल को हमें रीड करना है। तो यहाँ पर आपको लेना पड़ेगा कोटेशन के अंदर आर मतलब रीड। अब हमारी फाइल कौन से फॉर्मेट में थी, हमारी फाइल बाइनरी फॉर्मेट में हमने उसको सेव किया था। यहाँ पर आप देख सकते हो बी लिखा था हमने, इसीलिए हमें उसको बाइनरी फॉर्मेट में ही रीड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लेते हैं बी। अब जो भी हमारा एस सी standard scaler हमें मिलेगा उसको तो कोई वेरिएबल को देना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ एस सी, सेम यहाँ पर मैं उसको नाम देता हूँ। आप कोई भी वेरिएबल का नाम दे सकते हो, लेकिन समझने के लिए भाई डेवऑप्स वाला बंदा उसको एस सी से समझ में आना चाहिए ना। हाँ यार एस सी मतलब कैटेगरी नहीं मेरे भाई, एस सी का मतलब होता है standard scaler, राइट। तो इसको एग्जीक्यूट करते हैं, देख सकते हो एस सी को कॉल करके हमारे यहाँ पर standard scaler आ चुका है, राइट। तो इस तरीके से दोस्तों अभी हमने standard scaler को यहाँ पर लोड कर लिया। अब बारी क्या है, अब बारी है भाई standard scaler को हमारे वेरिएबल को देने की। जी हाँ दोस्तों, अभी हम डेवलपमेंट में हैं। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? थोड़ा सा आपके दिमाग घूम रहा होगा, पता नहीं यार आपका दिमाग घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है, लेकिन मेरे को मजा आ रहा है क्योंकि यार यहाँ पर एक्चुअली हम deployment का काम कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, deployment का काम। एट द एंड में मैं इसको पीवाई फाइल में कन्वर्ट करके बता दूंगा ताकि आपको उतनी दिक्कत नहीं आएंगे, बट सिखाने के लिए मुझे इस फाइल का इस्तेमाल करना पड़ रहा है जुपिटर नोटबुक का। बट deployment में यार पीवाई फाइल का ही इस्तेमाल करते ही ध्यान रखना, कान को पकड़ के ध्यान रखो कि हम deployment में पीवाई फाइल का इस्तेमाल करते हैं, रिसर्च में हम I P I P Y N B file का इस्तेमाल करते हैं, मतलब नोटबुक फाइल का। ओके, तो यहाँ पर हमारा एस सी आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक हेडिंग देते हैं और यहाँ पर हम लेते हैं भाई यूजर इनपुट, यूजर यूजर, ओ भाई हैश, ओ आ ही नहीं रहा यार यहाँ पर, शिफ्ट हैश यूजर्स इनपुट। अब हमें यूजर यहाँ पर इनपुट देंगे। इनपुट कौन से कौन से देंगे, हम सिविल बाइक में आते हैं और यहाँ पर ऊपर करते हैं। देखो इतने हमारे वेरिएबल थे, इतने वेरिएबल में से हमें यूजर इनपुट देने वाला है। तो सबसे पहले हमें क्या देंगे, आर देंगे। तो यहाँ पर मैंने लिखा भाई आर वेरिएबल सेम, कि कोई भी आर दे सकता है जीरो से लेकर ट्वेंटी थ्री के बीच में, तो यूजर ने मान लो कभी इक्कीस बजे की इंफॉर्मेशन दी, राइट। उसके बाद उस वक्त टेम्परेचर क्या था, वो टेम्परेचर हमें वैल्यू यहाँ पे मिलेगी। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ टेम्परेचर, लेता हूँ मैं टेम्परेचर इक्कीस, नहीं यार ले लो यार थर्टी फोर टेम्परेचर लेते हैं। नेक्स्ट है ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी रहती है तो यहाँ पर लेता हूँ मैं फिफ्टी फाइव ह्यूमिडिटी लिया। उसके बाद है wind speed, okay wind speed ले लेता हूँ मैं, यहाँ पर लिया मैंने विंड स्पीड अंडरस्कोर यहाँ पर देना पड़ेगा, ध्यान रखना है। विंड स्पीड मैंने लिया, आ, ले लो यार सिक्सटी सेवन। नेक्स्ट है भाई विजिबिलिटी, यहाँ पर हम लेते हैं विजिबिलिटी, विजिबिलिटी दे दो हंड्रेड परसेंट। उसके बाद है ड्यू पॉइंट, ध्यान रखो यहाँ पर हर एक वेरिएबल हमें नहीं लेना है। हमने ड्यू पॉइंट को ड्रॉप किया था, क्यों ड्रॉप किया था, हमें यहाँ पर मल्टी कोलिनियरिटी मिली थी, आपको देखना ही है तो यार चलो आ जाते हैं यहाँ पर नीचे, ध्यान रखना है। यहाँ पर हमने वी आई एफ निकाला था, वेरिएंस इन्फ्लेशन फैक्टर, और उसमें हमें पता चला था कि भाई ड्यू पॉइंट उसका सत्रह है, बहुत बड़ा ड्यू पॉइंट है, तो उसको हमने यहाँ पर ड्रॉप किया था। तो ट्रेनिंग के लिए हमने ड्यू पॉइंट का इस्तेमाल नहीं किया था। तो भाई हम जब इन्फ्रेंस करेंगे तो उस वक्त भी हमारे पास ड्यू पॉइंट का इस्तेमाल नहीं करना है, हालांकि वो रहेगा बट हमें नहीं करना है, इसलिए हम उसको नहीं लेने वाले, क्योंकि हमारा मॉडल उसके ऊपर काम ही नहीं करेगा। और सोलर रेडिएशन हम ले लेते हैं, कितना ले लेते हैं यार, यहाँ पर है जीरो पॉइंट के बीच में, तो यहाँ पर मैं लेता हूँ वन, ले लो यार जीरो पॉइंट फोर ले लेते हैं ड्यू पॉइंट। नेक्स्ट है रेनफॉल, रेनफॉल भी है मिलीमीटर में, कितना आता है रेनफॉल मिलीमीटर में, वो भी पॉइंट में वैल्यू है समथिंग, तो यहाँ पर हम लेते हैं रेनफॉल पॉइंट वैल्यू है जीरो पॉइंट ले लो यार सात। उसके बाद यार स्नोफॉल, स्नोफॉल भी पॉइंट में आता है। अब मैं अपने मन के हिसाब से कुछ भी ले रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली जब हम प्रेडिक्ट करेंगे ना भाई, जो कंपनी वाला बंदा रहेगा जो प्रेडिक्ट करेगा तो वो एक्चुअल वैल्यू ही देगा। उसके बाद है सीज़न, सीज़न हमारे पास चार थी, ऑटम था, विंटर था, रेनी था, तो यहाँ पर मैं विंटर लेता हूँ। Save the time copy paste कर रहा हूँ मैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा हॉलीडे था, नो हॉलीडे और हॉलीडे, तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ कॉपी पेस्ट यहाँ से करता हूँ नो हॉलीडे, जो मेरे को दिख रहा है वही मैं ले रहा हूँ, राइट। उसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पर variable functioning day, functioning day हमने ले लिया, यस और नो के बीच में है। चलो यार हमने बहुत कॉपी किया, हमारे हिसाब से भी टाइप भी करते हैं। और एक फीचर हम भूल चुके हैं, ध्यान रखना, वो है हमारा भाई डे, राइट। तो हमने डे को भी यहाँ पर आर्स के ऊपर ही ले लेते हैं डे।
उसको हमने दे दिया। डे लेते हैं हम स्ट्रिंग में, मान लो आज की तारीख कितनी है, आज की तारीख है दस, तो ले लो भाई ये दस स्लैश मंथ कौन सा है जीरो सिक्स स्लैश ईयर कौन सा है जीरो टू थ्री। अब देखो हमें क्या प्रेडिक्ट करना है, हमें प्रेडिक्ट करना है रेंटेड बाइक काउंट। कौन से वक्त, आज के डेट पे इक्कीस बजे, मतलब शाम के दस बजते हैं, इक्कीस मतलब दस ग्यारह नहीं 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 नौ बजे, नौ बजे उस वक्त टेम्परेचर रहेगा थर्टी फोर, ह्यूमिडिटी रहेंगी फिफ्टी फाइव, विंड स्पीड रहेंगी सिक्सटी सेवन, विजिबिलिटी एकदम क्लियर रहेगा, रात का समय है क्लियर नहीं रहता यार, उसको ले लेते यार थर्टी नहीं ट्वेंटी फाइव कर लेते हैं विजिबिलिटी, टेम्परेचर भी कम ही रहता है यार, चलो टेम्परेचर कम रहता है ट्वेंटी फाइव ले लेते हैं, ओके। ह्यूमिडिटी भी कम ही रहती है शाम को, चलो रहने देते यार, उतना टेंशन मत लेते। विजिबिलिटी लिया, सोलर रेडिएशन लिया, सोलर रेडिएशन रहता नहीं है शाम को, जीरो जीरो लेते। रेनफॉल हो सकता है, रेनफॉल होगा, स्नोफॉल होगा, विंटर सीजन है हाँ तो स्नोफॉल होगा यार। हॉलीडे नो हॉलीडे, आज का हॉलीडे है, हाँ छुट्टी है ना, सैटरडे हॉलीडे है, बट बेसिकली अरे सिविल सिविल सिटी का ही इंफॉर्मेशन है, हमारे इंडिया की नहीं है, राइट। तो अभी हमने हमारे हिसाब से कुछ भी इंफॉर्मेशन ले ली है। अब इस इंफॉर्मेशन को क्या हम, सवाल है आपके लिए, क्या हम हमारे इस प्रेडिक्ट मॉडल डॉट प्रेडिक्ट को डायरेक्ट दे सकते हैं? ये डेटा, ये डेटा हमारे मॉडल को डायरेक्ट दे सकते हैं, इसको डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर लिस्ट में दे सकते हैं क्या? तो मेरे दोस्त नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? ऊपर देखो हमने हमारे मॉडल को इस फॉर्मेट में डेटा दिया था, देख सकते हो, और उसके बाद हमारे मॉडल ने उसको प्रेडिक्ट करके दिया। ये डेटा देगा तो हमारा मॉडल एरर थ्रो करेगा, बोलेगा अरे बै, बैल बुद्धि तू क्या दे रहा है मेरे को, मेरे को कुछ अलग डेटा के ऊपर ट्रेन किया है और तू मेरे को कौन सा डेटा दे रहा है, ऐसा हमारा मॉडल बोलेगा। कौन सा मॉडल? एक्सजीबूस्ट मॉडल बोलेगा। तो इसीलिए मेरे भाई ये तो भाई यूजर ने दिया, बट हम कौन है? हम तो डेटा साइंटिस्ट है, हमें ये लैंग्वेज समझ में आती है, यूजर को समझ में नहीं आती है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस डेटा को कौन से फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले हमें डेट डेट को day, month, year and day में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद हमें जो सीजन है, सीजन हमारे चार थे, तो उसने ऑन टर्म हमने कॉलम निकाल लिया था, तो हमारे पास थ्री थे, विंटर, रेनी एंड समर। इस थ्री कॉलम इसके हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। उसके बाद हॉलीडे में नो हॉलीडे और हॉलीडे, तो उसमें वन या जीरो वैल्यू हमें चाहिए, हमारा मॉडल कंज्यूम करता है। उसके बाद फंक्शन डे में हमारा मॉडल जीरो या वन ही कंज्यूम करता है। तो इस फॉर्मेट में सबसे पहले हमें डेटा को कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद हम standard scaler का इस्तेमाल करेंगे, तो standard scaler हमें इस फॉर्मेट में डेटा देगा स्केल करके, और उसके बाद हमारा मॉडल उस वैल्यू को कंज्यूम करेगा। अब आप बोल रहे हो ये कब हमने सीखा था क्या? हाँ मेरे दोस्त, इसको भी हमने सीखा था। आप नीचे आओ, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, किधर है किधर है किधर है, ये देखो लास्ट में हमारा मॉडल को हमने यहाँ पर क्या किया था, स्केलिंग किया था, देख रहे हो। स्केलिंग करने से पहले हमारे डेटा को हमने यहाँ पर प्री प्रोसेस किया था, उसको स्प्लिट करने से पहले देखो हमारे पास टोटल इतने कॉलम थे, देख रहे हो। तो हमें टोटल कितने कॉलम क्रिएट करने पड़ेंगे, थर्टी, ट्वेंटी थ्री, बट ट्वेंटी थ्री नहीं, हमें सिर्फ ट्वेंटी ही करनी पड़ेंगी क्योंकि ट्वेंटी थर्ड वाला रेंटेड बाइक काउंट, तो इसको हमें कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं, ये तो हमें प्रेडिक्ट ही करना है। तो हमें अभी हमारे पास जितने ये फीचर है, कितने फीचर है हमारे पास, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, बारह फीचर को हमें बाईस फीचर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद स्केल करना पड़ेगा और उसके बाद हमारा मॉडल इस डेटा को कंज्यूम कर पाएगा। तो इसलिए इस चीज को हम देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, हमारे मॉडल से हम यूजर से आया हुआ डेटा हम उसको इनपुट देके प्रेडिक्ट करेंगे और उसी के साथ इस पूरे के पूरे फाइल को हम पीवाई फाइल में भी कन्वर्ट करने वाले हैं, ताकि जब हम इन्फरेंस करेंगे तो हम ये जो हमारी फाइल है, ये फाइल हम Android developer, backend developer, website developer या फुल स्टैक डेवलपर को फाइल हम दे देंगे और उसके बाद हमारा काम यहाँ पर एंड हो जाता है। उसके बाद चालू होता है जो डेवलपमेंट, जो डेवलपमेंट टीम है वो डेवलपमेंट टीम एक एप्लीकेशन बना के हमारे फाइल को उसके साथ इंटीग्रेट करेंगे और उसके बाद हमारा मॉडल इस तरीके से आउटपुट देगा। अब उस आउटपुट को किस फॉर्मेट में कैसे शोकेस करके यूजर को दिखाना है वो डिपेंड करता है डिप्लॉयमेंट या डेवऑप्स वाले इंजीनियर का काम है, ये, ये हमारा काम नहीं है। तो हम अभी क्या करेंगे, लास्ट पीवाई फाइल दे देंगे, उसके बाद हमारे हाथ ऊपर कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस इंटरेस्टिंग पार्ट को आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।